प्रीलिम्स को अभी लगभग 27 दिन के आसपास time है वो हमारे पास बचा है। तो देखो इस time को हमें जो यूटिलाइज हो काफ़ी अच्छे ढंग से करना होगा और हमें तीन काफ़ी अहम काम हो यहाँ पे करने, केवल तीन काम हमें करने की जरूरत है, सफलता हमें अपने आप को मिल जाएगी। आपको अभी सफलता के बारे में सोचने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सोचने का काम था वो पहले था, अब काम सोचने का नहीं है, अब हमें सिर्फ काम करना है। अब हमें करना है किसी भी हाल में, और जो हमारा टारगेट है, जो हमारा मुकाम है, वहाँ तक हमें पहुँचना है। तो इसके लिए सबसे पहली बात यहाँ पे आती है सत्ताईस दिन के प्लान में, वो ये है कि एक तो हमें डिसिप्लिन के साथ काम करना है। ये नहीं कि एक दिन तो आप बारह घंटे पढ़ लो, दूसरे दिन आप पूरे दिन ही नहीं पढ़ रहे हो, या फिर तीसरे दिन आप चौबीस घंटे पूरे लगातार पढ़ने की कोशिश कर रहे हो। देखो जो प्रोडक्टिविटी है वो इसी आधार पे है कि आप डेली कंटिन्यूस है वो पढ़ें, क्योंकि देखो अभी आपकी हेल्थ है उसका भी काफ़ी आपको ध्यान रखना है। इसके साथ हार्ड वर्क की बात ये रही है कि आप जी जान अपनी लगा दीजिए इन सत्ताईस दिन में, बस तबीयत का ध्यान रखिएगा। और इसी के साथ सबसे इंपॉर्टेंट बात वो आती है कि स्मार्ट वर्क, कि क्या कंटेंट हमें पढ़ना है। देखो जो भी हमारे पास कंटेंट है उसको हमें रिवाइज करना है, और ऐसा नहीं हो कि आप कोई सब्जेक्ट को भी रिवीजन के time पे छोड़ दो, क्योंकि देखो सिलेबस है वो बहुत बड़ा है, समुद्र की तरह सिलेबस है, और हमें एग्जाम में क्या पूछा जाएगा, केवल सौ क्वेश्चन आने वाला है, तो काफ़ी अहम हो जाता है कि भाई कहाँ से क्वेश्चन आएंगे। तो हमें सारा कंटेंट रिवाइज करना है, इस चीज़ की तरफ हमारा फोकस हो सबसे ज़्यादा होना चाहिए यहाँ पे। और रही बात लक की, तो देखो लक तो तब होगा जब हम डिसिप्लिन और हार्ड वर्क और स्मार्ट वर्क तीनों काम कर लेंगे। मतलब पहले जो तीन काम कर लेंगे हम, जो पहले तीन कंटेंट है, डिसिप्लिन हुआ, हार्ड वर्क हुआ या फिर स्मार्ट वर्क, ये तीनों काम जब आप कर लोगे तो लक है तो वो अपने आप ही आ जाएगा। लक तो देखो बाद की बात है, सबसे पहले हमें जो काम है वो डिसिप्लिन के साथ हार्ड वर्क करना है। बिना डिसिप्लिन, बिना हार्ड वर्क और बिना स्मार्ट वर्क के लक का कोई काम नहीं आने वाला है, क्योंकि देखो एग्जाम हो काफ़ी बड़ी एग्जाम है, ऐसे इतने हल्के में भी हमें नहीं ले सकते हैं, बट प्रिपरेशन हमारी इतनी अच्छी होनी चाहिए कि यूपीएससी खुद आ जाए कि हाँ भाई अब तो आपका सिलेक्शन होके ही रहेगा, हमें यहाँ कोई कसर नहीं छोड़नी है। और इन सत्ताईस दिन में हमारे पास जो भी कंटेंट है उसको हमें अच्छे से रिवाइज करना है, वो काफ़ी अहम हो जाता है। तो देखो रिवीजन का भी ये time है, इसमें आपके पास जो भी कंटेंट है उसको आप उसमें आप अपनी जी जान लगा दीजिएगा और प्रीलिम्स को आप अच्छे से क्लियर कीजिएगा। कहीं ऐसा नहीं हो प्रीलिम्स देने के बाद आप कंफ्यूज में हो, यार एक सौ दस आएंगे, एक सौ पाँच आएंगे, एक सौ बीस आएंगे, मेरा होगा नहीं होगा, तो आप तैयारी नहीं कर पाओ। प्रीलिम्स आपको इस तरीके से देना है कि भाई नहीं मेरे तो एक सौ पचास आ रहे हैं, मेरा तो प्रीलिम्स क्लियर है, चाहे जो भी हो जाए। मतलब पेपर देकर जब आप बाहर निकलो तो आपको सोचना ना पड़े इस चीज़ के लिए कि यार मेरा होगा या नहीं होगा, ये डाउट आपके मन में नहीं आना चाहिए, तभी आपको इस चीज़ का रिजल्ट अच्छा मिलने वाला है। तो इसके लिए हमें करना क्या होगा, इसके लिए हमें करना यही है कि जो भी हमारे पास कंटेंट है उसमें हमें जी जान लगा देनी है, और जहाँ भी कमी रह गई है उस कमी को अभी हम पूरा कर सकते हैं, क्योंकि देखो अभी तो हमारे पास time है, इसके बाद में सिर्फ हमारे पास एक चीज़ बच जाएगी लास्ट में, अगर नहीं हुआ तो अफसोस। और आपको पता है कि अफसोस करने से कुछ नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ time वेस्ट होता है, और जो और लोग करते हैं वही फालतू की बातें, और और लोगों में हम काउंट होना शुरू हो जाएंगे। तो अभी ये time हमें काफ़ी अच्छे ढंग से यूटिलाइज करना है, सक्सेस की तरफ हमें करना है। तो सबसे अचीव करने के लिए सबसे अहम बात यहाँ पे आती है कि हम कर सकते हैं, I can and I will.
मैं कर सकता हूँ और मुझे करना है और मैं करूंगा निश्चित। वो चीज़ हमें ध्यान रखनी है कि आप नहीं कर सकते तो आप किसी के बारे में सोचिए मत कि कौन क्या कर रहा है कौन क्या नहीं करना, क्योंकि अभी आपको आईएएस बनना है, आपको आईपीएस बनना है, वो डिसाइड आपने किया ना, तो आपने डिसाइड विसाइड सब कुछ कर लिया पहले, तो अभी काम क्या है, अभी आपको काम करना है। बिना काम के देखो फल वो कभी नहीं मिलता है, तो पहले कुछ करो तो सही। जब आप कुछ करोगे तभी तो आपको सफलता मिलेगी। जब आप कुछ मेहनत ही नहीं कर रहे हो, जब आप एग्जाम देने ही नहीं जा रहे हो, तो आपको कहाँ से आईएएस बनेंगे। तो इससे बेटर तो ये है ना कि आप अभी जो आपके पास time है उसको आप अच्छे ढंग से यूटिलाइज कर लो, क्योंकि ये टाइम, ये टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज़ मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट है कि जो भी कंटेंट है आपके पास उसको आप अभी काफ़ी अच्छे ढंग से रिवाइज है वो कर लीजिएगा। अगर आपके पास कुछ भी कमी, कोई भी कंटेंट का आपको इशू लगता है तो जो भी आपके पास है उसी को रिवाइज कीजिएगा फिलहाल, क्योंकि कंटेंट इकट्ठा करने का time नहीं है फिलहाल हमारे पास। ये हमारे पास सिर्फ और सिर्फ रिवीजन का time है। कोई छोटी मोटी चीज़ रह गई हो तो उसको आप वापस रिवाइज हो कर सकते हो। इसके अलावा आपका रिवीजन पे फोकस रहना चाहिए और करंट अफेयर पे स्पेशली सारे सब्जेक्ट हैं वो आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है। ऐसा नहीं है कि आप किसी सब्जेक्ट को छोड़ के चलो, क्योंकि कई बार एग्जाम में काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है वो भी पूछ ले जाते हैं। तो ऐसा नहीं हो कि बाद में आपको रिग्रेट करना पड़े कि यार मैं अगर इसको हिस्ट्री को एंशिएंट को पढ़ जाता तो मेरे क्वेश्चन सही हो जाते, क्या पता मैंने। तो अफसोस नहीं करना है। तो अफसोस आप कब नहीं करोगे? अफसोस आप तभी नहीं कर पाओगे जब आप काम अपने जी जान से करोगे। तो मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ प्लीज़ आप इस वीडियो को सबसे ज़्यादा शेयर कीजिए सबसे ज़्यादा लोगों के पास, और आप अच्छे ढंग से मेहनत कीजिएगा ताकि बाद में अफसोस करने की बात ही ना रहे और मेंस के लिए काफ़ी अच्छे से जी जान से तैयारी है वो हम कर लें।